Hi friends, welcome to Pyara India. Friend, bihar_madarsa_board द्वारा wastania की परीक्षा शुरू हो चुकी है। आज यानी कि 7 मार्च 2024 को सेकेंड सीटिंग में आप लोग का इंग्लिश का पेपर था, जिसका क्वेश्चन का आंसर डिस्कशन इस वीडियो के माध्यम से करेंगे। जो भी बच्चे टेलीग्राम से नहीं जुड़े हैं उस टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से आप लोग जुड़े, क्योंकि वहाँ पे जो भी क्वेश्चन का आंसर होता है मुझे समय मिलता है तो आप लोगों को सही समय पे आंसर वहाँ पे दे देते हैं, तो वहाँ से आप लोग जुड़ कर आंसर ले सकते हैं। और यहाँ पे हम आप लोग को डिस्कशन करेंगे कि कितना सवाल आपके सही हैं, कितना सवाल गलत है, और अच्छे से वीडियो को देखें जिससे कि सारी जानकारी आप लोग को मिल सके। तो जैसे कि फ्रेंड आप लोग देख सकते हैं ये 2024 का एग्जाम का पेपर है। यहाँ पे 2 घंटा का आप लोग का एग्जाम था, सौ मार्क्स का आपका एग्जाम था। यहाँ पे 3 सेक्शन में सवाल पूछे गए थे। सेक्शन ए जो है एडजेक्टिव सवाल है, आप सभी को पता है, हम बार बार आप लोग को बताते आ रहे हैं। जो लोग पहले से जुड़े हैं उन सभी को ये जानकारी है कि सेक्शन ए में एडजेक्टिव सवाल पूछे जा रहे हैं, 20 सवाल पूछे जा रहे हैं, एक सवाल 2 नंबर का रह रहा है। इस प्रकार से 40 नंबर आपके सिर्फ एडजेक्टिव से हो रहा है और आपको पास होने के लिए मात्र 30 नंबर चाहिए, जो कि एडजेक्टिव अगर सही सारा सवाल सही कर देते हैं तो ऐसे ही आप लोग आसानी से पास कर जाते हैं। तो इसलिए आप लोग टेलीग्राम से जरूर जुड़े, वहाँ पर सारा आपका एडजेक्टिव सवाल के साथ साथ लॉन्ग और शॉर्ट क्वेश्चन को भी हम शेयर कर देते हैं। तो यहाँ पे पहला जो सवाल है एडजेक्टिव में पूछा गया है कि the sun dash is the west, यानी कि यहाँ पे डैश में क्या चीज़ बाहर जाएगा, इसका सही आंसर क्या होने वाला है। तो इसका सही आंसर आप लोग का जो है बी होगा, सीट्स, ठीक है, यानी कि आप लोग यहाँ पे सीट्स आपको भरने थे, ठीक है। उसके बाद आपका दूसरा नंबर सवाल है हु सेल्स आइसक्रीम, यानी कि जो आइसक्रीम बेचता है उसे हम क्या कहते हैं, इसके बारे में पूछा गया था। तो इसका आंसर 3 नंबर होगा, आइसक्रीम मैन, ठीक है। उसके बाद आपका तीसरा नंबर सवाल था कि choose is the artic-, article in the following. तो आर्टिकल आप लोगों को पता है कि आर्टिकल जो होता है द ए एन होता है, तो इसमें द जो है आपका आर्टिकल है, इस, इसका आंसर आपका 2 होगा, ठीक है। उसके बाद चौथा नंबर सवाल है कि choose the odd on the following, यानी कि इसमें से कौन सा अलग है इसको चूज करना था। जैसे कि यहाँ पे एप्पल, ऑरेंज और बनाना दिया गया है, तो ये तीनों क्या है आपके फ्रूट्स के नाम से फल का नाम है, जबकि चेयर जो है एक बैठने वाला लकड़ी का सामान होता है, प्लास्टिक वगैरह चेयर बैठने का जगह चीज़ होता है, ये खाने वाली चीज़ नहीं है। उसके बाद देखिए यहाँ पे पांचवा नंबर सवाल है कि ए पर्सन हु ग्रोज और सेल्स फ्लावर, यानी कि वो कौन सा पर्सन जिसे फूल बेचता है उसे हम क्या कहते हैं, तो फ्लोरिस्ट कहते हैं, ठीक है। बी आंसर, इसका 2 आंसर होएगा, 5 का 2। उसके बाद देखिए 6 नंबर सवाल था choose in the noun in the following, इसमें नाउन कौन सा है, तो नाउन जो है इसमें आपका छः का जो है आंसर 3 होगा, पटना, ठीक है, पटना आपका आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखें यहाँ पे 7 नंबर सवाल है कि which the shyness of in, in इमेज, यानी कि इमेज का जो होता है साइनोम क्या होता है, इसका रिलेटेड शब्द क्या होता है, तो इसका रिलेटेड लफ्ज़ होता है पिक्चर, ठीक है, इसका आंसर एक होगा, ठीक है, सात का एक होगा। उसके बाद यहाँ पे पूछा गया Sikkim is the dash population state of India, यानी कि यहाँ पे डैश में क्या भरा जाएगा, लेस, मोर, लेसेस्ट या वेरी। देखिए सिक्किम जो राज्य है ये आ, सबसे कम यहाँ पे जनसंख्या है, यानी कि सबसे कम पॉपुलेशन है, तो इसलिए यहाँ पे लेस देन होगा, यानी लेस पॉपुलेशन, ठीक है, तो एक आंसर हो जाएगा आठ का एक हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे देखेंगे आ, दिया गया है कि स्विच डैश द लाइट, तो आप लोग कभी भी आ, देखे होंगे कि जब हम स्विच क्या करते हैं, लाइट का ऑन ऑफ करते हैं, तो यहाँ पे देखिए ऑफ या ऑन, तो ऑन कर सकते हैं, ठीक है, ऑन होता है, ऑफ जो होता है ओ डबल एफ ऑफ होता है, इसे बंद करना होता है, ऑन मतलब चालू करना होता है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा तीन हो जाएगा, नौ का तीन हो जाएगा। उसके बाद देखिए दस का जो है आप लोग को यहाँ पे पूछता रहता है करेक्ट क्या है, तो यहाँ पे देखिए नेसेसरी जो है एक वर्ड होता है नेसेसरी, इसका स्पेलिंग यहाँ पे दिया गया था, तो कौन सा स्पेलिंग सही है इसके बारे में पूछा गया था, तो पहला जो है यही सही था आपका नेसेसरी, आपका फर्स्ट दस का फर्स्ट होगा, ठीक है। ग्यारह का जो सवाल था कि अपोजिट वर्ड ऑफ स्लो, तो स्लो का उल्टा क्या होता है, स्लो का उल्टा जो हो जाता है फास्ट हो जाता है, इसका आपका चार हो जाएगा, ठीक है, ग्यारह का आंसर चार हो जाएगा। फिर यहाँ पे बारह नंबर सवाल था कि प्लूरल ऑफ वाइफ, तो वाइफ का प्लूरल यानी कि बहुवचन, ठीक है, बहुवचन, ठीक है, तो इसका जो हो जाएगा दोन हो जाएगा, वीव्स हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद देखिए तेरह नंबर सवाल था who was the Kalpana Chawla, तो यहाँ पे पूछा गया था कल्पना चावला जो है कौन है, ठीक है, तो यहाँ पे आपका ऑप्शन में था कि साइंटिस्ट हैं, डांसर हैं, बोथ है, यानी कि दोनों है कि नॉन है। तो देखिए कल्पना चावला जो है एक अंतरिक्ष यान थे, ठीक है, तो इसका आंसर जो होगा नॉन हो जाएगा, ठीक है, ये साइंटिस्ट नहीं थी, ठीक है, नॉन इसमें से आएगा क्योंकि ये आपका साइंटिस्ट नहीं थी, ठीक है, अंतरिक्ष यान थी। उसके बाद देखिए यहाँ पे चौदह नंबर सवाल है कि ही कैम्स डैश बस, तो ये हो जाएगा आपका बाई, ठीक है, हम कहाँ किस किस प्रकार से आए, तो बस के द्वारा आए, तो यहाँ पे ही कैम्स बाई बस, ठीक है, तो इसका आंसर चौदह का बी हो जाएगा, दो हो जाएगा, ठीक है, बाई। उसके बाद पंद्रह नंबर सवाल है the shape of the moon is fixed, तो यहाँ पे पूछा जा रहा है क्या शेप जो चाँद का जो शेप होता है हमेशा फिक्स रहता है, तो आप लोग तो चाँद डेली देखते हैं, तो यहाँ पे आप लोगों को पता है, यहाँ पे पूछा जा रहा है कि ये चीज़ ट्रू है, यानी कि ट्रू मतलब सही है क्या, चाँद का जो साइज होता है हमेशा फिक्स रहता है, कभी बदलता नहीं है। इसके बाद दूसरा है कि फॉल्स है, क्या ये झूठा बात है। तीसरा बात है नहीं, और यहाँ चौथा है कि कैनॉट से मैं बत नहीं बता सकता, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए इसका आंसर जो होगा फॉल्स होगा, क्योंकि चाँद का जो साइज है आप लोग देखते रहते हैं हमेशा बदलते रहता है, तो ये क्या बात है, ये चाँद हमेशा फिक्स रहता है, नहीं, ये गलत बात है। तो इसका बात क्या हो जाएगा, पंद्रह का दो आंसर होगा, ठीक है। अगर आपने ये सारा सब लगाए हैं तो आपका आंसर सही है। उसके बाद देखिए सोलह नंबर है कि an average adult sleep for, तो यहाँ पे पूछा जा रहा है कि एक जो एडल्ट आदमी होता है कितना सोता है, ठीक है। तो इसका सात आवर होता है, सात से आठ घंटा आदमी सोता है। तो यहाँ पे देखिए आठ घंटा भी है, मगर मिनिमम जो है सात घंटा माना जाता है, तो इसलिए यहाँ पे हम सात घंटा मानेंगे। देखिए यहाँ पे ऑप्शन एक और है सात घंटा ट्वेंटी मिनट्स, तो ये नहीं परफेक्ट है, आठ घंटा भी नहीं है, सेवन आवर हम मेनली मानेंगे कि सेवन घंटा सोना चाहिए, सात घंटा या आठ घंटा सोना चाहिए। तो आंसर आप लोग सात या आठ को जो भी मारे होंगे सही होगा, मगर सात मिनिमम होना चाहिए, ठीक है, सात से आठ घंटा होता है। उसके बाद देखिए choose collective noun of the following, तो यहाँ पूछा गया कलेक्टिव नाउन कौन सा है, ठीक है। तो कलेक्टिव नाउन जो है आप लोग का ये है क्लास, ठीक है। उसके बाद अठारह जो है सवाल है कि Bihar is a state, Bihar क्या है, एक स्टेट है, राज्य है। अड़तीस नंबर सवाल है कि this is that a elephant, तो देखिए यहाँ पे एन का प्रयोग होता है, एक एक की जगह एन होता है, तो यहाँ पे अनिस का हो जाएगा तीन आंसर, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे दिया गया है कि S C E R T यानी कि state council of education research and training कहाँ पे है, पटना में है, तो इसका आंसर हो जाएगा बीस का तीन पटना। अब देखिए सेक्शन बी आता है, इसमें आपका शॉर्ट क्वेश्चन था, शॉर्ट क्वेश्चन तीस नंबर के थे। अब यहाँ पे देखिए एक इक्कीस नंबर सवाल दिया गया था, इसमें जो है तीन सवाल पूछे गए थे, एक सवाल जो है दो नंबर का था, इस प्रकार से यहाँ पे छः सवाल थे। और यहाँ पे कुछ देखिए बातें लिख दी गई थी, यहाँ पे पैराग्राफ दे दिए गए थे और इस पैराग्राफ को पढ़कर और यहाँ पे देखिए तीन सवाल पूछे गए थे, इस तीन सवाल को आंसर देते तो आप लोग को छः नंबर मिल जाते, एक सवाल जो है दो नंबर का था। आज सिर्फ इसको बहुत ही आसान था, यहाँ पे जो भी लाइन दिए गए उसी को पढ़कर आपको यहाँ पे आंसर देना था। जैसे कि यहाँ पे पूछा गया who was the born in Mecca, तो यहीं पर दिया गया कि Maulana Azad Kalam was born in the year अठारह सौ अट्ठासी इन मक्का। तो यहाँ पे कौन सा किन, किनका जन्म मक्का में हुआ था, तो मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद लिख देते तो आंसर हो जाता, ठीक है। इतना ही आप लिख देते तो दो नंबर आप लोग को मिल जाता। उसके बाद देखिए यहाँ पे सवाल था, दूसरा नंबर सवाल था who is the first education minister of India, तो देखिए इसका भी आंसर इसी में छुपा हुआ था। तो यहाँ पर दिया देखिए कि he because the first education minister of independent India, यानी कि जो मौलाना कलाम आज़ाद थे वही क्या थे, फर्स्ट एजुकेशन मिनिस्टर थे इंडिया के। उसके बाद देखिए तीसरा नंबर सवाल है कि did Maulana Abul Kalam Azad play role in the freedom movement, यानी कि यहाँ पूछ रहा है कि जो भारत के स्वतंत्रता संग्राम हुआ था क्या उसमें थी मौलाना आज़ाद कलाम का योगदान था, तो ये इसका खाली आप लोग यस आंसर दे देते तब भी आप लोग का आंसर हो जाता। तो ये तीनों का यहाँ पे देखिए इसी में दिया गया है, सारा सारा चीज़ इसी में आंसर यहीं से पढ़ के आपको देना था। तो इस प्रकार से आप लोग छः छः नंबर आसानी से मिल सकता था। उसके बाद देखिए यहाँ पे आपका सवाल था।
कि define on define noun in it types example, ठीक है, यानी कि नाउन क्या होता है और इसके जो भी टाइप्स होते हैं उसके बारे में एग्जांपल के साथ आपको लिखना था। छः नंबर का ये सवाल था। उसके बाद देखिए यहाँ पे मैच करना था, ए और बी जो है ग्रुप दे दिए गए थे और यहाँ पे सेम मीनिंग वाला था, तो इसको आपको मैच करना था। जैसे कि यहाँ पे किंगडम, तो किंगडम यानी कि राजा जो होता है एम्पायर कहते हैं, इसका जो है एक का सी होगा, ठीक है। उसके बाद देखिए यहाँ पे दिया गया कि ब्रिलियंट, तो ब्रिलियंट का मिलान किससे कराना था, ब्राइट और एक्सीलेंट से। जो ब्रिलियंट होता है क्या होता है, इसका मीनिंग जो है सेम इसी को मीनिंग को ब्राइट या एक्सीलेंट भी कहते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे था कि आपका डिस्कशन, डिस्कशन का मतलब होता है जजमेंट, ठीक है, सॉरी डिसीजन, यहाँ पे क्या दिया था डिसीजन, डिसीजन यानी कि जजमेंट, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे दिया गया कि खीर, खीर क्या होता है, ए पुटिंग मेड और राइस और शुगर एंड मिल्क। तो खीर कैसे बनता है, उसमें राइस रहता है, शुगर रहता है और मिल्क रहता है। तो ये हो गया आपका चार का ए हो जाएगा। और फिर डॉग मतलब क्या होता है, जो एनिमल जो होते हैं एड्स वेट्स यानी कि उनका पैखाना होता है उसी को डॉग कहते हैं, तो ये आपका हो जाएगा। इस प्रकार से आपको मिलान करना था। उसके बाद देखिए यहाँ पे चौबीस नंबर सवाल था कि इसमें से देखिए यहाँ पे कुछ ऑप्शन दे दिए गए थे और यहाँ पे सवाल थे एक से लेकर छः सवाल थे और यही ऑप्शन को इसमें पुट करना था, ठीक है। तो जैसे कि यहाँ पे पहला था कि एज स्वीट एज, यानी कि मीठा क्या होता है, तो मीठा क्या होता है, हनी होता था, इसका आंसर हो जाता पहला का हनी, ठीक है, फर्स्ट का हनी यहाँ पे भरते। उसके बाद देखिए सेकंड सवाल था, सेकंड में था कि आप लोग का ए सॉफ्ट, यहाँ पे देखें तो यहाँ पे सेकंड सवाल था आपका ए सॉफ्ट, यानी कि सॉफ्ट में होता है मुलायम, तो मुलायम इसमें कौन होता है, कटन, कटन यानी कि रुई, रुई जो होता है मुलायम होता है, ठीक है। तो ये तीसरा का सवाल हो गया। फिर पांचवा सवाल था कि एज ब्लू एज, यानी कि ब्लू क्या होता है, तो ब्लू आप लोग देखे होंगे कि आसमान जो होता है वो ब्लू होता है, तो आसमान को इंग्लिश में कहते हैं स्काई, ठीक है, तो इसका आंसर स्काई हो जाता है। उसके बाद देखिए यहाँ पे दूसरा नंबर सवाल था कि दूसरा में एज हार्ड एज, यानी कि बहुत ही कठोर होता है, ठीक है। तो दुनिया का सबसे कठोर जो चीज़ होता है उसमें से एक है डायमंड, ठीक है। तो डायमंड जो होता है कठोर होता है, तो यहाँ पे हम क्या आंसर होता है दूसरा का डायमंड, हार्ड क्या होता है डायमंड, ठीक है। उसके बाद देखिए चार ए ब्लैक एज, तो ब्लैक क्या होता है कोयला, कोयला को देखें आप लोग तो इसको इंग्लिश में हम लोग कोल कहते हैं, तो इसका आंसर क्या होता है कोल, कोयला, ठीक है। उसके बाद देखिए यहाँ पे इसका आंसर था कि एज ग्रीन, तो ग्रीन आप लोग देखे होंगे घास होता है, ठीक है, तो घास को इंग्लिश में कहते हैं ग्रास, तो इसका आंसर क्या हो जाता है ग्रास, ठीक है। इस प्रकार से यहाँ पे आप लोग को सिर्फ यहीं से भर देना था और छः नंबर आसानी से आप लोग को मिल जाता। उसके बाद देखिए यहाँ पे कुछ सवाल दिए गए थे, इसमें से तीन सवाल थे, इसमें से केवल दो का ही आंसर कोई देना था। तो यहाँ पे एक, एक सवाल था कि does the wind have any colour, तो इसका आंसर जो है नो हो जाता, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे था तीसरा वाला सवाल कि when did Sikkim become a state of India, तो जो सिक्किम जो है कब स्टेट बना था, तो इसका जवाब था उन्नीस सौ बहत्तर में, तो इसका आंसर ये आप लोग दे सकते थे। तो इस प्रकार से आप लोग को आंसर देना था, कोई हार्ड क्वेश्चन आपको नहीं पूछे गए थे, सारा सवाल जो था आपके आसान ही पूछे गए थे, ठीक है।
अब आते हैं कि, अ, नेक्स्ट पेज पे, तो यहाँ पे देखिए लॉन्ग क्वेश्चन थे, सेक्शन सी हो गया। अब सेक्शन सी में लॉन्ग क्वेश्चन में देखिए तीन सवाल थे, आपको दस-दस नंबर के सवाल थे। तो पहला जो सवाल था यहाँ पे किसी पर भी आपको, अ, ऐसे लिखना था, जैसे कि आवर, अ, मदरसा, यानी कि आपका मदरसा के बारे में इंग्लिश में कुछ, अ, पंद्रह, अ, डेढ़ सौ से दो सौ वर्ड्स में लिखने थे, या तो आप गाय पे लिख सकते हैं the cow या my village, तीनों में से किसी एक पर आप लोग क्या कर सकते हैं, ऐसे लिखना था डेढ़ सौ से दो सौ वर्ड में। या अगर आपको ऐसे नहीं आता है तो क्या कर सकते थे, एक ट्वेंटी लीडर्स का नाम लिख सकते थे। ट्वेंटी लीडर यानी कि नेता लोग का, बीस नेता का नाम लिखना था, तो आसानी से ये भी आप लोग लिख सकते थे। इसमें समय भी कम लगता है, यहाँ पे डेढ़ सौ या दो सौ वर्ड लिखने से अच्छा है कि बीस हम लीडर का नाम लिख दें। आप लोग पता ही है कि इंडिया में कितने सारे लीडर हैं, पूरा थी आप लोग स्वतंत्रता संग्राम से लेकर अभी तक जो भी लीडर होते हैं किसी लीडर का नाम लिख देते, या विदेशी भी। यहाँ पे ये नहीं कहा कि सिर्फ इंडिया का लिखना है, कहीं का भी लीडर होना चाहिए, तो ये आप लोग आसानी से लिख सकते थे। उसके बाद देखिए सत्ताईस नंबर सवाल था, एक application your head Maulvi for fifth day leave, यानी कि यहाँ पाँच दिन छुट्टी के लिए अपने मदरसा को हेड को एप्लीकेशन लिखना था। अगर आपको ये नहीं आता है तो इसमें से एक देखिए वो और कर करके यहाँ पे सवाल दिए गए थे। या अगर आप अपने फादर के पास आ, पैसा मंगाने की, बुक खरीदने के लिए पैसा मंगाने के लिए लेटर लिख सकते हैं। तो कोई एक आपको लिखना था, या तो अपने मदरसा के मौलवी के पास लिखना था या आपके फादर अपने अब्बू को लेटर लिखना था। ये दस नंबर का सवाल था। उसके बाद यहाँ पे देखिए दिया गया था सवाल ट्रांसलेशन था, यानी कि आप अगर उर्दू से इंग्लिश में कर दीजिए या तो इंग्लिश से उर्दू में, कोई एक का जवाब दे देना था, ठीक है। तो आप अगर हिंदी से उर्दू से आपको इंग्लिश करना आता था तो इसका जवाब दे देते, अगर आपको इंग्लिश से उर्दू करना है तो कोई इसका जवाब देते थे। तो सिंपल था, कोई एक का आपको सिर्फ यहाँ पे जवाब देना था। इस प्रकार से देखिए जो भी क्वेश्चन थे डिस्कशन कर चुके हैं। अगर आपका क्वेश्चन मिला चुके हैं तो देख लें कितना सही है, तो कमेंट में ज़रूर बताएं। और फ्रेंड वीडियो में बस इतना ही। वीडियो हेल्पफुल लगे तो लाइक और शेयर जरूर करें। Thank you.